नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का Bright Publication के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है रवि सुमन और अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं Class 10th के अर्थशास्त्र का तीसरा अध्याय, जिसका नाम है मुद्रा बचत एवं साख। आप लोग इस चैनल को ज़रूर से Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले समय में हम लोग इसी चैनल पर बाकी सारे विषयों की भी तैयारी करने वाले हैं और आपका लाइव क्लास भी बहुत जल्द शुरू होने वाला है। बेल आइकन दबा दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक भी करिएगा। चलिए, तो मुद्रा बचत एवं साख, इसका क्या अर्थ होता है, सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं। मुद्रा यानी जब हम लोग कोई वस्तु खरीदते हैं या फिर बेचते हैं तो उसके बदले में हमें कुछ प्राप्त होता है। जब बेचते हैं तो कुछ प्राप्त होता है, जब खरीदते हैं तो कुछ देना पड़ता है, यानी लेन देन का एक माध्यम होता है। लेन देन के इसी माध्यम को मुद्रा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मुद्रा कहा जाता है। अब सबसे प्राचीन समय में ये लेन देन का माध्यम क्या था? अभी हमारे पास क्या है? रुपया है, पैसा है, है ना, और बैंक का माध्यम है, एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, चेकबुक है। तो हम लोग क्या करते हैं, कोई भी वस्तु खरीदते हैं तो उसके बदले में रुपया पैसा दे देते हैं, या फिर पेटीएम कर देते हैं, या फिर एटीएम कार्ड स्वाइप कर देते हैं, या फिर चेकबुक भर के दे देते हैं। लेकिन पुराने समय में ये सारी चीज़ें नहीं थी। तो उस समय जो है मुद्रा का काम करता था वस्तु। क्या काम करता था? वस्तु, है ना? वस्तु माने कि चीज़ कोई भी, है ना। तो वस्तु विनिमय जो था वो प्राचीन काल का मुद्रा था, है ना। यानी पुराने समय में वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन करते थे हम लोग। एक वस्तु देते थे तो उसके बदले में दूसरी वस्तु ले लेते थे, है ना। तो यही माध्यम चलता था। इसमें बड़ी सारी दिक्कतें आती थी। जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास गेहूं है और आपको क्या चाहिए, चावल चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ता था, गेहूं दे के चावल लेना पड़ता था। अब मान लीजिए जिसके पास चावल है उसको गेहूं का जरूरत ज़रूरत ही नहीं है, तो वो आपका गेहूं नहीं लेगा, आपको चावल नहीं देगा, है ना। उसको मान लीजिए कि गेहूं की ज़रूरत नहीं है बल्कि किसी और चीज़ की ज़रूरत है, जैसे कि उस मक, उसको मकई की ज़रूरत है, तो वो मकई वाले को चावल देगा अपना और मकई वाले से मकई ले लेगा, है ना। तो इस तरह से वस्तु विनिमय पद्धति जो थी, यानी वस्तु के बदले वस्तु लेने की जो प्रक्रिया थी, जो मुद्रा था, वस्तु मुद्रा, उसमें बहुत सारी दिक्कतें थी, है ना। इसी को कहा जाता था दोहरी आवश्यकता के संयोग का अभाव, है ना। माने कि जिस चीज़ की ज़रूरत आपको है, ज़रूरी नहीं है कि उसी चीज़ की ज़रूरत दूसरे को भी हो या फिर दूसरे के पास वो चीज़ हो, है ना। तो ये वस्तु जो है वो मुद्रा के रूप में बहुत ज़्यादा कारगर नहीं हुई। उसके बाद धातु को इस्तेमाल किया गया, माने सोना चांदी को इस्तेमाल किया गया, लेकिन वो बड़ा महंगा होता था, है ना। तो उसके बाद हम लोगों ने एक अपना मुद्रा तय कर लिया, है ना। और अलग अलग दौर में मुद्रा जो है सो कि बदलता रहा है। अभी हम लोग क्या करते हैं, अभी हम लोग डिजिटल मुद्रा का भी इस्तेमाल करते हैं और साथ में रुपया पैसा, है ना, Chequebook, ATM card, debit card, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। तो ये होता है मुद्रा। मुद्रा माने कि लेन देन का माध्यम, लेन देन को ही, ही हम लोग विनिमय कहते हैं। तो विनिमय का माध्यम जो है वो मुद्रा कहलाता है। बचत इंग्लिश में कहते हैं सेविंग, है ना, पैसा बचाना, यही क्या होता है, बचत होता है, है ना। यानी कि आपका जितना आय हो रहा है, माने आप जितना पैसा कमा रहे हैं और जितना पैसा खर्च कर रहे हैं, उस दोनों को घटा दीजिएगा तो क्या निकल जाएगा, बचत निकल जाएगा, है ना। यानी आय तथा उपभोग के अंतर को क्या कहते हैं, बचत कहते हैं। पहले सवाल में ही आपका ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया कि आय तथा उपभोग के अंतर को ही बचत कहते हैं। आय माने कि जितना पैसा आप कमाते हैं, मान लीजिए कि एक दिन में आप तीन सौ रुपया कमाते हैं, है ना, और उपभोग माने कि उपयोग करना, और तीन सौ रुपया में उपयोग कर गए, उपभोग कर गए दो सौ पचास रुपया का, है ना, कुछ खा पी गए अपना, है ना, तो पचास रुपया जो बच गया यही क्या हो गया, आपका बचत हो गया, है ना। तो आमदनी में से खर्च को जब घटा दिया जाता है तो बचत निकल जाता है। साख किसको कहते हैं, ध्यान समझना आप, है ना। साख एक तरह से ऋण का आधार होता है, ऋण माने कि कर्ज का, है ना। तो ध्यान समझना, जैसे कि चेकबुक ले लो, है ना, बैंक जो चेकबुक देती है वो एक तरह वो साख का सबसे बेहतर उदाहरण है। कैसे, चेकबुक जब आप देते हैं ना, माने कि काट के जब चेक किसी को देते हैं, किसी को भुगतान करते हैं, तो मान लीजिए कि आपके बैंक में पाँच हज़ार रुपया है, तो आप पाँच हज़ार के नीचे ही ना चेक काट के देंगे, ताकि क्या हो, जब चेक वो बैंक में लेकर के जाए तो उसको पैसा मिल जाए, है ना। तो बैंक को आप पर यह विश्वास है, भरोसा है कि आपके अकाउंट में जितना पैसा होगा उतना ही पैसा आप किसी को भुगतान करेंगे, है ना। और इसीलिए वो आपको क्या करता है, चेकबुक दे देता है पहले ही, है ना, भले ही आपके अकाउंट में पैसा हो चाहे नहीं हो। आप क्या करते हैं, चेक भर के किसी को दे देते हैं। जब सामने वाले को देते हैं तो इसका मतलब क्या है, सामने वाले का आप पर विश्वास है कि ये चेक जब मैं बैंक में दूंगा तो आपके अकाउंट में इतना पैसा रहेगा और वो मुझे मिलेगा, है ना। तो साख कहते हैं विश्वास को, किसको कहते हैं, विश्वास को। साख विश्वास से जुड़ा हुआ है, किससे, विश्वास से जुड़ा हुआ है, है ना। जैसे कि जब हम लोग किसी से कर्ज लेते हैं तो कर्ज क्यों देता है, क्योंकि आप पर उसका विश्वास होता है कि जब हम इसको पैसा देंगे तो ब्याज समेत क्या करेगा, वापस कर देगा, ठीक है। तो इस तरह की जो व्यवस्था होती है जो कि विश्वास पे चलता है, उसी को हम लोग कहते हैं साख। किसी से कर्ज लेना, है ना, चेकबुक से भुगतान करना, ये सब साख कहलाता है, ठीक है। पहला सवाल आप लोग बना चुके हैं, आय तथा उपभोग के अंतर को बचत कहते हैं, आप लोग समझ भी लिए होंगे। वस्तु विनिमय प्रणाली की मुख्य कठिनाई क्या थी? वस्तु विनिमय का मतलब मैंने आपको बताया था, वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन करना, है ना। इसमें आवश्यकताओं के दोहरे संयोग का अभाव था, मूल्य मापन की भी कठिनाई थी, है ना, इसको भी समझना ध्यान से।
इसका मतलब आप समझ गए होंगे, आवश्यकताओं आवश्यकताओं के दोहरे संयोग का अभाव। मान लीजिए कि आपके पास गेहूं है, सामने वाले के पास धान है, आपको धान चाहिए लेकिन सामने वाले को गेहूं नहीं चाहिए, तो वो आपसे लेन देन नहीं करेगा, तो ये कठिनाई थी। दूसरा मूल्य मापन का कठिनाई था। मान लीजिए कि आप गेहूं दे के धान ले भी ले लेते हैं तो दोनों का तो दाम बराबर नहीं ना होता है, कोई महंगा होता है कोई सस्ता होता है, तो अब ये मापिएगा कैसे कि दो किलो गेहूं के बदले कितना किलो धान लिया जाए या फिर दिया जाए, है ना। तो मूल्य मापन की भी कठिनाई थी। तो ए तथा बी दोनों कठिनाई थी, इसलिए हमारा सही आंसर होगा सी, ए तथा बी दोनों। अगला सवाल देखिए, मुद्रा का प्राचीनतम रूप क्या है? तो सबसे पहले मुद्रा जो है वो वस्तु के रूप में इस्तेमाल किया जाता था, वस्तु विनिमय मुद्रा, वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन। सही आंसर है सी। अगला सवाल है, किस धातु का मुद्रा के रूप में सर्वाधिक प्रयोग हुआ है? लोहा का, पीतल का, तांबा का या चांदी और सोना का? मैंने आपको पहले भी बताया था कि मुद्रा के रूप में सबसे ज्यादा चांदी और सोना का इस्तेमाल हुआ है। किसका? चांदी और सोना का इस्तेमाल किया गया है, है ना। चांदी और सोना धातु है जिसका मुद्रा के रूप में सर्वाधिक इस्तेमाल किया गया है। अगला सवाल है, मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या होता है? देखिए, मूल्य का संचयन, संचयन माने कि मूल्य को इकट्ठा करके रखना, है ना। जैसे कि आप जब पैसा कमाते हैं तो उसको कहीं इकट्ठा करते हैं ना, उसका संचयन करते हैं। कहाँ करते हैं? बैंक में करते हैं, है ना। तो मूल्य का संचयन करना भी मुद्रा का काम होता है, ठीक है। विलंबित भुगतान का मान, ये भी मुद्रा का काम होता है। माने कि भुगतान करने का अर्थ होता है कि जब आप किसी से कोई चीज़ खरीदते हैं तो उसके बदले में कुछ देते हैं ना, वही भुगतान कहा जाता है। तो मुद्रा भुगतान का भी काम करता है। मूल्य का हस्तांतरण, हस्तांतरण माने कि ट्रांसफर। आप क्या करते हैं, एक जगह पे कोई चीज़ बेच देते हैं, अपना ज़मीन अपने गांव में बेच दिए, शहर में जाके खरीद लिए, तो ये क्या है? ट्रांसफर है। माने कि एक जगह से आपने संपत्ति को बेच करके हस्तांतरित कर लिया कहाँ पे, दूसरे जगह पे, तो ये भी क्या है, मुद्रा का प्राथमिक कार्य है। और विनिमय का माध्यम यानी कि लेन देन का माध्यम, ये भी क्या है, मुद्रा का कार्य है। तो ये चारों मुद्रा का कार्य है। सबसे बेहतर कौन है? प्राथमिक का मतलब कि सबसे जरूरी काम कौन सा है, सबसे पहला काम कौन सा है? तो मैंने आपको पहले भी कहा था, कहा था लेन देन का माध्यम होता है कौन, मुद्रा। तो विनिमय का माध्यम है मुद्रा, सबसे पहला काम मुद्रा का यही है। तो सही आंसर है डी। अगला सवाल देखिए, बचत को प्रभावित करने वाला मुख्य तत्व क्या है? बचत करने की क्षमता, बचत करने की इच्छा या बचत करने की सुविधा है, या इनमें से सभी, है ना। तो अगर आपको बचत करना है तो आपकी क्षमता भी होनी चाहिए बचत करने की, है ना। अब क्षमता का क्या अर्थ है? मान लीजिए कि आप सौ रुपया कमा रहे हैं तो आप कितना पैसा बचाइएगा? नहीं बचा पाइएगा, क्योंकि दिन एक दिन में सौ रुपये का खर्च होता है हर आदमी का, है ना। लेकिन अगर वही आप तीन सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपया, एक हज़ार रुपया कमाते हैं तो आप कुछ पैसा बचा पाइएगा। तो बचत कर, करने की क्षमता होनी चाहिए और इच्छा भी होनी चाहिए। मान लीजिए आप एक लाख रुपया कमा रहे हैं और दारू पी के ख़त्म कर दी तो तभी बचत नहीं कर पाएंगे। बचत करने की सुविधा भी होनी चाहिए कि बचत करके माने कि किस तरह से उसको रखे, कहाँ इन्वेस्ट करे उसको, है ना। तो ये भी जो है बचत को प्रभावित करता है। तो सही आंसर है डी, इनमें से सभी।
रुपया किस देश की मुद्रा है? रुपया जो है वो भारत की मुद्रा है, रुपया पाकिस्तान की मुद्रा है, रुपया नेपाल की मुद्रा है, रुपया इनमें से सबों की मुद्रा है। सही आंसर है डी, है ना। पाकिस्तान की मुद्रा पाकिस्तानी रुपया है और नेपाल की भी मुद्रा नेपाली रुपया है, ठीक है। और भारत की मुद्रा जो है भारतीय रुपया है। तो सबका इस, इसका सही आंसर हुआ डी। निम्नलिखित में साख पत्र के अंतर्गत कौन आता है? साख पत्र यानी कि जो भरोसे पे चलता है, चेक, बैंक ड्राफ्ट और यात्री चेक, ये तीनों साख पत्र के अंतर्गत आता है। यात्री चेक के बारे में भी आपने पढ़ा होगा, जो कि किसी यात्रा के लिए 24 घंटे के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो ये तीनों जो है जो कि साख पत्र के अंदर आता है, ये तीनों भरोसे पे चलते हैं। साख का संबंध है किससे? गरीबी से, उधार से, दोनों से या विश्वास से? साख का जो संबंध है वो विश्वास से है। सही आंसर होगा इसका डी। साख जो है वो विश्वास से जुड़ा हुआ है। साख जो है उधार से भी जुड़ा हुआ है, साख जो है गरीबी से भी जुड़ा हुआ है, लेकिन सब में बेस्ट अगर हमको चुनना हो तो डी चुनेंगे। सही आंसर है इसका डी, ठीक कर लीजिएगा आप लोग। विनिमय का प्रमुख माध्यम क्या है? विनिमय माने कि लेन देन, मैंने आपको पहले भी बताया है, विनिमय यानी लेन देन का माध्यम वस्तु भी पहले था, है ना, लेकिन ये भी एक मुद्रा कही जा सकती है जिसको वस्तु मुद्रा कहते हैं। चेक भी क्या है? लेन देन का ही माध्यम है। प्रतिज्ञा पत्र भी लेन देन का ही मतलब माध्यम है, माने कि एग्रीमेंट लिखवा लिए कि इतना दिन के अंदर आपको पैसा मिल जाएगा, है ना, भुगतान कर दिया जाएगा। तो ये चारों जो है, और मुद्रा तो विनिमय का माध्यम है ही, ये चारों जो है सो कि विनिमय यानी लेन देन का माध्यम है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ प्रमुख माध्यम, यानी इन चारों में किसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा किया जाता है? मुद्रा का। मुद्रा में रुपया पैसा आता है, है ना, तो रुपया पैसा का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो सही आंसर है सी, विनिमय का प्रमुख माध्यम है मुद्रा। अगला सवाल देखो, प्राचीन युग में विनिमय की कौन सी प्रथा प्रचलित थी? पुराने समय में विनिमय की कौन सी प्रथा प्रचलित थी? विनिमय माने पुराने समय में, पहले के समय में लेन देन के लिए कौन सा माध्यम इस्तेमाल किया जाता था? बताए थे ना, वस्तु विनिमय। कौन सा? वस्तु विनिमय, माने वस्तु के पहले वस्तु का, वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन। देश का पहला एटीएम किस बैंक ने स्थापित किया था? एटीएम आप जानते हैं ना, प्लास्टिक मुद्रा के अंतर्गत आता है एटीएम, है ना। एटीएम, डेबिट कार्ड, ये सब प्लास्टिक मुद्रा के अंतर्गत आता है। क्रेडिट कार्ड भी आजकल आने लगा है। तो देश का पहला एटीएम जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने लगाया था। किसने लगाया था? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने लगाया था। सही आंसर है इसका सी। और इन सब में ऑफ कर लीजिएगा, bank of India, reserve bank of India और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। देश में पहला ATM state bank of India ने लगाया था। अगला सवाल है, हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? वस्तु मुद्रा को, साख मुद्रा को, पत्र मुद्रा को या से, आ, चेक को, है ना। तो हमारे देश में पत्र मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है। पत्र मुद्रा यानी कि पेपर पे जो है, जैसे कि नोट है, है ना, तो नोट में क्या आता है? रुपया आता है। तो मुख्य रूप से रुपया जो है वो हमारे देश को का वैधानिक विनिमय का माध्यम है है ना। यानी कि वैधानिक रूप से हमें अगर लेन देन करना है तो हमें पत्र मुद्रा के सहारे ही करना पड़ेगा, यानी रुपया पैसा के सहारे ही करना पड़ेगा। साख का मुख्य आधार क्या होता है? साख यानी किसी से ऋण लेना, कर्ज लेना, तो ऋण की राशि भी साख का आधार होता है, ऋण को चुकाने का समय भी साख का आधार होता है, और व्यक्ति का चरित्र भी साख का आधार होता है। जब आप लोन लेने जाइएगा, किसी से कर्ज लेने जाइएगा, तो आपका चरित्र बहुत ज़्यादा मायने रखता है कि आप किस तरह के व्यक्ति हैं, आप पैसा लेकर लौटाते हैं कि नहीं लौटाते हैं, या फिर दारू वारू पीते हैं, नहीं तो दारू पीने वाला आदमी कोई कर्ज नहीं देता है, है ना। तो इसका सही आंसर है डी। साख के लिए माने कि किसी से कर्ज लेना है, है ना, तो उसके लिए हमको क्या, पहले तो ऋण का राशि है, कितने दिन में वापस करेंगे और मेरा चरित्र क्या है, इन सभी को देखने की आवश्यकता होती है, परखने की आवश्यकता होती है। निम्नांकित में किस प्रणाली के अंतर्गत आवश्यकताओं के दोहरे संयोग का अभाव होता है, है ना। तो ये मैंने आपको पहले भी बताया है, इससे जुड़ा हुआ एक और सवाल आया था, वस्तु विनिमय में, है ना, माने वस्तु के बदले वस्तु के लेन देन में आवश्यकताओं के दोहरे संयोग का अभाव होता है, है ना। उदाहरण के साथ भी मैंने आपको बताया था। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। यहाँ ऑप्शन बी में है वस्तु विनिमय प्रणाली, तो ये हो जाएगा सही आंसर। विनिमय की प्रारंभिक अवस्था में व्यापार किस पर आधारित था? विनिमय की प्रारंभिक अवस्था में, यानी कि जब सबसे पहले लेन देन शुरू हुआ था इतिहास में, है ना, तो वस्तु के बदले वस्तु लिया जाता था। ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। तो वस्तु विनिमय प्रणाली जो है वो व्यापार की आरंभिक अवस्था में विनिमय का माध्यम था। सही आंसर है ए। अगला सवाल, इनमें से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? माध्यम, मापन, भुगतान, ये तीनों मुद्रा का काम है। माध्यम माने कि लेन देन का माध्यम है ही विनिमय, मुद्रा के सहारे ही ना हम लोग लेन देन करते करते हैं। मुद्रा माने कि रुपया पैसा, है ना, तो माध्यम है। मापन भी है, है ना, यानी मापते हैं हम लोग कि मान लीजिए कि गेहूं अगर पंद्रह रुपये किलो मिल रहा है, है ना, आटा तीस रुपये किलो मिल रहा है, तो आटा क्या है, गेहूं से ज़्यादा महंगा है, तो रुपया में ही मापे हैं ना हम लोग, ठीक है। तो ये मापन का भी काम करता है और भुगतान का भी काम करता है। आटा खरीद लिए तो पैसा रुपया दे दिए, है ना, पे, पेटीएम कर दिए, है ना, तो भुगतान का भी काम करता है कौन, मुद्रा। लेखन एवं संपादन, ये अलग मैटर है, लिखना और उसका संपादन करना, ये जो है मुद्रा का काम नहीं है, तो सही आंसर हो जाएगा इसका डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन विधि ग्राह्य मुद्रा है? ग्राह्य मुद्रा का मतलब क्या, ध्यान समझना आप, है ना। ग्राह्य मुद्रा का अर्थ है जिसको आप मना नहीं कर सकते, उसको वैधानिक रूप प्राप्त है, है ना। जैसे कि अगर आप कहीं ऑटो से जाते हैं, है ना, एक यात्रा करते हैं और ऑटो का किराया होता है पंद्रह रुपया, है ना, तो आप एक दस का नोट देते हैं और पाँच का सिक्का देते हैं, है ना। अगर वो ऑटो वाला कहता है कि नहीं हम पाँच का सिक्का नहीं लेंगे, हमको क्या करो, एक एक रुपया का पाँच सिक्का दो, या फिर कहता है कि हम दस का नोट नहीं देंगे लेंगे, हमको पाँच पाँच रुपये का तीन को सिक्का दो, है ना। तो ये क्या है, ये गैर कानूनी है, वो ऑटो वाला ऐसा नहीं कह सकता है, साथ ही कोई भी नहीं कह सकता है, कोई दुकानदार भी नहीं कह सकता। क्यों? क्योंकि उस पाँच रुपये के सिक्का और वो दस रुपये के नोट को वैधानिक रूप प्राप्त है और वो क्या है, वो एक ग्राह्य मुद्रा है जिसको कि आपको स्वीकार करना ही है। अगर आपको आपके सामने उस चीज़ से भुगतान किया जा रहा है तो आपको स्वीकार करना है, है ना। तो उसको कहते हैं हम लोग ग्राह्य मुद्रा, जिसको कि हर किसी को स्वीकार करना होता है। और इसमें क्या आता है, दस रुपये का नोट जो है वो ग्राह्य मुद्रा है। जैसे कि अगर आप चेक से भुगतान कर रहे हैं, आप किराना दुकान में गए, सौ रुपये का सामान कर दिया, चेक काट के दे दी, वो मना कर देगा, नहीं लेगा, है ना। और आपको भी क्या करना होगा, आपको उसके बदले में दूसरा चीज़ देना पड़ेगा, है ना, यानी कि रुपया पैसा, पेटीएम, एटीएम, इस इन सारी चीज़ों से भुगतान करना पड़ेगा, ठीक है। चेक को वो मना कर सकता है, ड्राफ्ट को भी मना कर देगा, कहेगा नहीं ड्राफ्ट नहीं लेंगे, तो वो मना कर सकता है। लेकिन अगर आप दस रुपये का नोट दे रहे हैं तो उसको वो मना नहीं कर सकता है, इसलिए ये क्या है, ग्राह्य मुद्रा है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है सी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन प्लास्टिक मुद्रा के रूप में प्रचलित है? प्लास्टिक मुद्रा मतलब कि जो प्लास्टिक का कार्ड होता है और उसको हम लोग क्या करते हैं, मशीन में ले जाकर लगाते हैं, पिन डालते हैं, पैसा निकल जाता है, एटीएम है ना, उसी को स्वाइप भी कर देते हैं, पिन डाल देते हैं, भुगतान हो जाता है, एटीएम है ना। तो प्लास्टिक मुद्रा जो है वो एटीएम कार्ड है। डेबिट कार्ड भी होता है, क्रेडिट कार्ड भी होता है, लेकिन हमारे ऑप्शन में एटीएम है, तो एटीएम जो है वो प्लास्टिक मुद्रा के रूप में प्रचलित है। किसने कहा था कि आधुनिक विश्व में उद्योग मुद्रा रूपी उद्योग मुद्रा रूपी वस्तु धारण किए हुए है, है ना। किसने कहा था आधुनिक विश्व में उद्योग मुद्रा रूपी वस्तु धारण किए हुए है, है ना? तो ये आपकी किताब में है। और ये जो कथन है ये पीगू का कथन है। किसका? पीगू का कथन है, है ना। क्या है कथन? कि आधुनिक विश्व में उद्योग मुद्रा रूपी वस्तु धारण किए हुए है। सही आंसर है इसका सी, तो इसको याद कर लीजिए, है ना। अगला सवाल है, इनमें से कौन साख का आधार नहीं है? साख माने कि किसी से हमको उधार लेना है, कर्ज लेना है, है ना। तो इसमें से कौन उसका आधार नहीं है? विश्वास बिल्कुल साख का आधार होता है। चुकाने की क्षमता भी साख के आधार होती है। कोई आपको उतना ही कर्ज देता है, उतना ही उधार देता है जितना कि आप चुका सकते हैं। उसको अगर भरोसा हो गया कि आप दो लाख चुका सकते हैं तो आपको दो लाख का उधार देगा, दो लाख का कर्ज देगा। अगर उसको भरोसा नहीं है कि आप दो लाख चुका पाइएगा तो नहीं देगा, उससे कम में देगा, ठीक है। तो विश्वास और चुकाने की क्षमता ये दोनों है। ऋण की अवधि भी साख का आधार है, है ना। शिक्षा जो है वो साख का आधार नहीं होता है, है ना। अशिक्षित व्यक्ति भी उधार ले सकता है और अशिक्षित व्यक्ति भी कर्ज ले सकता है, है ना, लोन ले सकता है, उससे दिक्कत नहीं है। बस क्या होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए, चुकाने की क्षमता होनी चाहिए और ऋण की अवधि जो है वो सीमित होनी चाहिए। अब मान लीजिए हम किसी से कर्जा ले लिया, उसको कह दिए कि अब पचास साल के बाद देंगे, सौ साल के बाद देंगे, है ना, सौ साल बाद तो आदमी मर जाएगा, है ना। तो चुकाने की क्षमता भी होनी चाहिए और ऋण की अवधि भी तय होनी चाहिए कि एक साल के अंदर दे देंगे, छः महीना के अंदर दे देंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर है बी।
विनिमय के कौन से रूप है? वस्तु विनिमय, मौद्रिक विनिमय, एवं बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन, ये भी क्या है? विनिमय का तरीका है, है ना। हम लोग अभी भी क्या करते हैं अपने घरों में, है ना, क्या होता है, चाहे चीनी घट जाता है तो जाकर चीनी मांग लाते हैं पड़ोसी से, है ना, बगल वाले का घंटी बजाता है, आंटी जरा चीनी दीजिए, है ना, वहाँ से चीनी मिल जाता है, है ना। अब जरूरी नहीं कि चीनी के बदले चीनी ही लौट आए, वो जो बर्तन मिलता है हम लोगों को, उस बर्तन में क्या करता है, कुछ और हलवा डाल के दे दिए, है ना, कोई सब्जी डाल के दे दिए, है ना, चीनी के बदले में क्या दे दिए, सब्जी दे दिए। तो इसी को कहते हैं वस्तु विनिमय। तो ये भी क्या है, विनिमय का रूप है। और मौद्रिक विनिमय माने मुद्रा से लेन देन, रुपया पैसा से लेन देन, तो ये भी विनिमय का रूप है। तो सही आंसर है हमारा सी। साख के पक्ष कौन कौन से है? साख के पक्ष यानी वही उधार और कर्ज वाली बात है। तो ऋण जो दे रहा है वो भी साख का पक्ष होता है, और ऋणी जो ऋण ले रहा है, है ना, ऋणदाता जो ऋण दे रहा है, ऋण माने कि कर्ज, जो कर्ज दे रहा है, और ऋणी जो कर्ज ले रहा है, तो दोनों क्या है, साख का पक्ष है। एक पक्ष जो कर्ज दे रहा है, दूसरा पक्ष जो कर्ज ले रहा है। तो सही आंसर इसका दोनों होगा, तो सी को चुनेंगे, दोनों। ठीक है, अगला सवाल है, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती हो, मुद्रा की यह परिभाषा किसने दी है, है ना। यह भी किताब का प्रश्न है आपका। मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है, यह हार्टले विटर्स ने कहा था, है ना। यह हार्टले विटर्स का दिया हुआ परिभाषा है, इसको याद कर लीजिए। मुद्रा वह है जो मुद्रा का काम करती है, है ना। मुद्रा माने कि लेन देन का। मुद्रा का प्रमुख कार्य क्या है? विनिमय का माध्यम, ये मुद्रा का काम है, है ना। विनिमय का माध्यम, लेन देन का माध्यम। मुद्रा का काम है मूल्य का मापक, मैंने बताया था ना, मूल्य को मापता है। और मूल्य का संचयन भी मुद्रा का काम है। संचयन मतलब कि इकट्ठा करना, बैंक में जाके आप जमा करते हैं तो क्या कहते हैं, बैंक में मेरा एक लाख रुपया जमा है, रुपया क्या है, मुद्रा है। तो ये तीनों जो है सो कि मुद्रा का कार्य है। तो इनमें से सभी मापक भी है, मापता भी है। मैंने बताया ना, एगो पाँच रुपये का कलम, एगो बीस रुपये का कलम, है ना, पाँच रुपया बीस रुपया, तो मापा ना कि बीस रुपये वाला महंगा है, पाँच रुपये वाला सस्ता है, तो मापक भी होता है। सही आंसर है इसका डी। पूंजी का निर्माण होता है उपभोग द्वारा, विनियोग द्वारा, अगला ऑप्शन देखते हैं, बचत द्वारा या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो पूंजी का निर्माण जो है वो बचत के द्वारा होता है। सही आंसर है सी। कैसे होता है ध्यान से समझना आप, है ना। पूंजी कैसे बनता है? आपके पास इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा कहाँ से आएगा, माने कि विनियोग के लिए, है ना। मान लीजिए कि आप सौ रुपया कमा रहे हैं तो उसमें से बीस रुपया बचाइएगा तब ना आगे चल के कोई काम धंधा कर पाइएगा, है ना, या फिर उसको बैंक में जमा कर पाइएगा, है ना। तो बचत के द्वारा ही पूंजी का निर्माण होता है, यानी व्यक्ति जितना पैसा बचाता है ना उसके पास उतनी पूंजी होती है, है ना, वो उतना ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकता है, उसकी उतनी शक्ति होती है, उतनी योग्यता होती है। तो बचत बहुत जरूरी है। सही आंसर है इसका सी। पूंजी का आधार क्या है? बचत है। अगला सवाल है, साख का प्रयोग होता है, साख माने उधार, है ना, कर्ज, उसका प्रयोग होता है उपभोग के लिए, विनियोग के लिए, एवं भी दोनों के लिए, या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा इसका सी। साख जो है वो उपभोग के लिए लिया, भी लिया जाता है, माने लोग जो है सो कि उधार लेते हैं, कर्ज लेते हैं, उपभोग के लिए भी लेते हैं, अपने ज़रूरत की चीज़ों को खरीदने के लिए भी लेते हैं। जैसे कि हम लोग मोटरसाइकिल खरीदते हैं, ई एम आई पर खरीद लेते हैं ना, आजकल मोबाइल भी ई एम आई पर खरीद लेते हैं। आप लोगों में से बहुत लोग खरीदे होंगे ना, हर महीने पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये चुकाते हैं। तो वो भी क्या है, वो भी साख का ही उदाहरण है है ना। तो साख के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, ई एम आई पर कोई भी चीज़ खरीद लेते हैं, तो उपभोग की चीज़ खरीद रहे हैं ना, तो साख का प्रयोग उपभोग के लिए भी हो रहा है। और दूसरा विनियोग यानी इन्वेस्टमेंट के लिए भी किया जाता है, है ना। तो जैसे कि हम लोग, अब आप लोग सुनते होंगे कि फंडिंग मिलता है कंपनियों को, है ना। जैसे कि कंपनी कोई और चला रहा है लेकिन फंडिंग उसको कहीं और से मिल रहा है, माने पैसा कोई और दे रहा है उसको, है ना। तो ये भी साख के कारण ही हो रहा है, विश्वास या भरोसा के कारण ही हो रहा है। तो ये भी क्या है, साख का प्रयोग होता है विनियोग में भी। तो सही आंसर हो गया इसका सी। तो इस तरह से आपने चैप्टर थ्री में जितने भी आपके महत्वपूर्ण Objective सवाल थे उसको देखा। अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर फोर से जितने भी इंपॉर्टेंट Objective सवाल होंगे उनको देखेंगे और एक एक को बहुत पूरे Concept के साथ समझेंगे। तो और भी विषय की पढ़ाई हो रही है तो वो सारा वीडियो भी आप लोग देखिएगा, और भी सर लोग पढ़ा रहे हैं। और चैनल पर बहुत जल्दी आपका लाइव क्लास शुरू होने वाला है तो उसमें भी जुड़िएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे टेलीग्राम ग्रुप में हम लोग के शामिल हो जाइए ताकि आने वाले समय में जब भी लाइव क्लास चले तो उसका लिंक आपको मिल जाए और आपका क्लास नहीं छूटे। तो निश्चित रूप से आप लोग चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मुलाकात होगी फिर से, बहुत बहुत धन्यवाद।